देखिए गाइस, हेल्दी एंड टेस्टी करारे करारे पकौड़े जो कि बच्चों को और बड़ों को सबको भाने वाले हैं। जो बच्चे सब्जियां नहीं खाते हैं वो बच्चे इस तरह से सब्जियां भी बहुत अच्छे से खाएंगे, और वो भी वो सब्जियां जो बच्चे खाते नहीं हैं बिल्कुल। तो चलिए देखिए कैसे हमने बनाने हैं अपने ये पकौड़े। तो देखिए हाफ कटोरी हमने ले लिया है प्याज, जो एक मीडियम साइज़ का प्याज था जिसको हमने कट किया तो वो हाफ कटोरी हो गया है। और देखिए एक कटोरी बंद गोभी और एक मीडियम साइज़ की प्याज, एक मीडियम साइज़ की गाजर हमने कद्दूकस कर लिया, यानी प्याज और गाजर एक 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 है, ठीक है, जिसको हमने ग्रेट कर लिया। और बंद गोभी हमने एक कटोरी ले ली है। तो ये देखिए हमने पहले डाल दिया अपना गाजर, प्याज स्लाइस में कटा हुआ, और ये डाल दिया बंद गोभी बारीक कटा हुआ, और वो भी स्लाइस में। नमक टेस्ट के अनुसार। देखिए नमक पहले इसलिए सब्जियों में ऐड करेंगे क्योंकि नमक ऐड करने से सब्जियां अपना पानी छोड़ देंगी, इस वजह से। ये देखिए चाट मसाला, ये लहसुन पाउडर, अगर आपके पास लहसुन पाउडर ना हो तो आप
तो लहसुन का पेस्ट भी ले सकते हैं आप।
ऐसे ही फोड़ कर ले सकते हैं। तो हल्दी पाउडर हाफ टेबल स्पून, मिर्च स्वाद के अनुसार, और हल्दी पाउडर हाफ टेबल स्पून जो कि कलर के लिए, हींग दो से तीन पिंच। ये हमने डाली है सूजी जो कि तीन स्पून है क्रिस्पी करने के लिए पकौड़ों को। और अब ऐड करेंगे इसमें बेसन। बेसन हम पहले तीन से चार स्पून ऐड करेंगे, तीन से चार स्पून ऐड करेंगे। अगर हमारे कम लगेगा तो हम इसमें बेसन और ऐड कर लेंगे। अभी हमने चार स्पून ऐड किया हुआ है। तो ये देख सकते हैं गाइस, पहले हम मिक्स कर लेंगे ऐसे ही, क्योंकि इसमें पानी होता है जिसकी वजह से पानी का अंदाज़ा हो जाएगा कि हमें कितना पड़ना है। तो देखिए अभी ड्राई है तो इसमें थोड़ा थोड़ा कर कर पानी हम ऐड करेंगे, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा कर कर, क्योंकि इसको हमें उस कंसिस्टेंसी में लाना है जैसे कि हम जब bhajiya बनाते हैं उस तरह से। तो देखिए इसी तरह से हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसको कर लेंगे, क्योंकि एकदम पानी हम ऐड कर देंगे ना तो ये गीला हो जाएगा और अच्छा नहीं बनेगा। तो देखिए ये हमारा एकदम स्मूथ हो चुका है। अब इसको अभी आपको ये थिक लग रहा होगा, मगर इसको छोड़ देंगे दस मिनट के लिए तो ये एकदम नॉर्मल हो जाएगा, क्योंकि सब्जियां पानी छोड़ देंगी। देखिए इसमें हमने डाल दिया है धनिया हाफ कटोरी, धनिया पत्ती, और इसको मिक्स कर दिया। तो देखिए कंसिस्टेंसी बिल्कुल बराबर हो गई है जैसे हमारी पकौड़ियों की होती है पकौड़ियाँ बनाने के लिए। तो चलिए बनाते हैं।
तो ये देखिए गाइस, हमने अपना ऑयल रख लिया था। ये मस्टर्ड ऑयल है, आप अपने हिसाब से जो भी रखें। इस तरह से करते हुए थोड़ा थोड़ा सा हम छोटी छोटी सी पकौड़ियाँ अपनी डालेंगे और धीमी फ्लेम पर हमें इसे कुक करना है। धीमी फ्लेम पर कुक करेंगे ना तो अंदर तक पकेंगी पकौड़ियाँ और क्रिस्पी अच्छे से हो जाएंगी। ये देखिए इस तरह से एक मिनट हो चुका है। एक मिनट के बाद में हम अपनी छुएंगे पकौड़ियों को, टच करेंगे स्पून से, इसको टर्न करके हम कुक कर लेंगे। देखिए ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुकी हैं और क्रिस्पी भी हो चुकी हैं बहुत ज़्यादा। तो इनको हम निकाल कर रख लेंगे अलग प्लेट में और इसी तरह से हम दूसरी भी पकौड़ियाँ सेक लेंगे। तो चलिए दिखाते हैं आपको। ये देखिए कितना बढ़िया टेस्टी कलर लग रहा है देखने में, यम्मी एकदम। तो चलिए इसी तरह से दूसरी भी हम पकौड़ियों को बना लेते हैं। ये देखिए बस फ्लेम को हमेशा लो मीडियम लो फ्लेम पर रखना है और अच्छे से क्रिस्पी होने तक इसे सेकना है। तो देखिए उसी तरह से बिल्कुल टर्न करते हुए अच्छे से उलटते पलटते इसे हम सेक लेंगे क्रिस्पी होने तक। तो देखिए वो तो सिक चुकी हैं। अब हम अपना बड़ों के लिए मिर्च भी फ्राई कर लेंगे। तो देखिए ऊपर से थोड़ा सा कट कर दिया जिसकी वजह से मिर्च हमारे फटे नहीं। और इस काम को करते हुए आप फ्लेम से थोड़ा सा दूर रहें। और देखिए इस तरह से हम चलनी से पहले उठाया जिससे कि चिटके नहीं एकदम। अब हमने इसमें डाल दिया जिससे कि अच्छे से फ्राई हो जाए। ये काम करते समय सावधानी बरतनी होगी आप लोगों को कि मिर्ची होती है ये चिटकने लगती है, इस वजह से इसको बहुत ज़्यादा सावधानी बरतनी होती है। बड़े लोगों के लिए मिर्ची फ्राई कर दें, छोटे लोगों को ऐसे ही, छोटे बच्चों को ऐसे ही दे दें। इसीलिए हमने इसमें मिर्ची का ज़्यादा प्रयोग नहीं किया है। तो देख सकते हैं गाइस, इतना यम्मी इतना टेस्टी नाश्ता ये बनकर तैयार होगा ना कि अपने घर में बता दीजिए, बना दीजिए तो बच्चे बिल्कुल जानेंगे नहीं और सारी की सारी सब्जियां खा भी लेंगे। तो गाइस अगर हमारी ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो please like, subscribe and share.